नमस्कार दोस्तों, मैं हूं घनश्याम और आप देख रहे हैं Ghanshyam Tech. दोस्तों टीसीएस का रिजल्ट आ गया है, तो रिजल्ट के बाद में टीसीएस को कैसे ट्रेड करना है, टीसीएस का रिजल्ट कैसा रहा है, उसकी सारी एनालिसिस हम इस वीडियो में करेंगे और देखेंगे कि मंडे को Stocks किस किस कंडीशन पे किस किस जगह ओपन हो सकता है, तो उस ओपनिंग के बाद हम Stocks को कैसे ट्रेड करेंगे। उसके पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारी इन्फोसिस के रिजल्ट वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो भी जाके देख लीजिए। मैंने इन्फोसिस के रिजल्ट पे वीडियो बना दी है, तो उस वीडियो को देखिए और तो उस वीडियो को देखिए और उसमें जो लेवल बताए हैं ध्यानपूर्वक उस लेवल को वॉच कीजिएगा मंडे के सेशन में। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट में ट्रेड नहीं कर सकते हैं तो बिल्कुल ट्रेड मत कीजिएगा, नहीं तो ये आपके लिए शायद दाव उल्टा भी पड़ सकता है। तो ध्यान रखिएगा, ज़्यादा अगर आप रिटेल ट्रेडर हैं तो कभी भी ज़्यादा वॉलेटिलिटी मार्केट ज़्यादा वॉलेटाइल हो तो उसमें आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए, सेफ ट्रेडिंग पहले करनी चाहिए। अगर आप कई बार या पिछले कई बार से रिजल्ट को आप ट्रेड करते हैं तभी आपको रिजल्ट को जाके ट्रेड करना चाहिए। तो तो दोस्तों देखिए, अब टीसीएस का रिजल्ट अच्छा है या ख़राब है ये तो स्ट्रीट ही तय करेगा। हम किस तरह से रिजल्ट आया है या हम किस तरह से उस रिजल्ट को देखते हैं ये बता सकते हैं, क्योंकि बहुत एनालिस्ट उसी रिजल्ट को ख़राब भी बताएंगे। देखिए, किसी को हर पॉइंट, एक पॉइंट से तो रिजल्ट बनता नहीं। रिजल्ट कोई ग्रोथ को देखकर रिजल्ट को अच्छा या ख़राब डिसाइड करता है, कोई रेवेन्यू को देखकर, कोई प्रॉफिट और लॉस को, कोई मार्जिन को देखकर, तो काफ़ी सारी चीज़ें लोग देखते हैं। तो बड़े-बड़े एनालिस्ट हैं वो अपनी रिपोर्ट यहाँ बनाएंगे, तो मंडे के सेशन में बहुत सारे हाई जो ब्रोकरेज है उनकी रिपोर्ट आएगी, तो उसके हिसाब से भी मार्केट या Stocks उस हिसाब से ये ट्रेड कर सकता है। तो देखिए, जो टीसीएस का रिजल्ट आया है 2019 की चौथी तिमाही में जो रिजल्ट आया है उसमें जो मुनाफा है वो पॉइंट थ्री फीसदी बढ़ा है, यानी दशमलव तीन फीसदी बढ़ा है पिछले मतलब तिमाही से, यानी जो तीसरी तिमाही थी उसकी अपेक्षा सिर्फ पॉइंट थ्री फीसदी मुनाफा बढ़ा हुआ है। यानी पिछली तिमाही में जो आया हुआ था उसमें था 8,105 करोड़ और इस बार जो इनका प्रॉफिट आया है वो 8,126 करोड़ का मुनाफा लेके आया हुआ है। तो टीसीएस की डॉलर आय की बात करें तो डॉलर आय जो थी पिछली बार जो डॉलर आय आई थी वो आई थी पाँच सौ, पाँच सौ छत्तीस करोड़ डॉलर और इस बार की जो डॉलर आ रही है वो पाँच सौ उनतालीस करोड़ डॉलर रही है, तो इसमें भी नॉर्मली थोड़ी सी वृद्धि हुई है। इस तिमाही में कंपनी की अन्य आय जो है 1190 करोड़ की है, 1190 करोड़ की अन्य आय है, तो अन्य आय को मार्केट उतना पॉजिटिव नहीं लेता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो बेसिक है उनका कारोबार है उसके प्रॉफिट और लॉस को मार-, जो मार्केट है वो पॉजिटिव लेता है। 2019 की चौथी तिमाही में टीसीएस में रुपए में होने वाली आय में 1.8 फीसदी बढ़कर आई है, यानी अड़तीस हजार दस करोड़ की आय आई है रुपए टर्म में देखा जाए तो। और जो तीसरी तिमाही में टीसीएस की थी वो थी सैंतीस हजार तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए थी और इस तिमाही में जो आई है वो अड़तीस हजार दस करोड़ की बढ़ के आई हुई है। अगला जो देखा जाए इसमें तो टीसीएस की तिमाही मार्च जो देखा जाए एबिटा जो है, एबिटा इस पे फोकस करना है। एबिटा कितना है, करोड़ से घटकर, ध्यान रखिएगा एबिटा इस बार घट गया है क्योंकि मार्जिन कम हुआ है तो एबिटा घट गया है, तो नौ हज़ार पाँच सौ चौंसठ करोड़ से घटकर नौ हज़ार पाँच सौ सैंतीस करोड़ मामूली घटा है, लेकिन एबिटा घट गया है। और जो मार्जिन था, जो मार्जिन पिछली बार कंपनी ने 25.6 का पोस्ट किया था, इस बार मार्जिन 25.1 का पोस्ट किया है। ध्यान रखिएगा मार्जिन के पिछले तीन रिजल्ट से देखा जाए तो मार्जिन जो है वो कंटिन्यू धीरे धीरे करके कम हो रहा है। जो इन्फोसिस के रिजल्ट में था वो लगभग वन फीसद से ज़्यादा का कम हुआ है, जो कि यहाँ पे जो है उनके रिजल्ट में देखा जाए तो लगभग पॉइंट फाइव परसेंट इनका मार्जिन इनका भी कम हो रहा है। तो जो भी बिजनेस इन लोग को बिजनेस तो मिल रहा है, यानी ग्रोथ हो रही है, profit भी बढ़ रहा है, लेकिन जो मार्जिन है वो धीरे धीरे कम हो रहे हैं, तो ये थोड़ा सा निगेटिव मार्केट इसको ले सकता है। तिमाही आधार पर चौथी तिमाही में टीसीएस की आय कंसिस्टेंट करेंसी आय आधार पर देखा जाए तो 2.4 परसेंट की बढ़त हुई है। ये भी मार्केट के लिए अच्छा है, Stocks के लिए भी अच्छा है। और सबसे अच्छी बात है कि टीसीएस के रिजल्ट में सबसे अच्छी बात मुझे नजर आई वो ये है कि चौथी तिमाही में टीसीएस का डिजिटल कारोबार, देखिए अब सारी चीज़ें डिजिटल होने वाली है, धीरे धीरे करके लोग डिजिटल पे फोकस करते हैं, तो डिजिटल कारोबार जो है वो इक्कीस फीसद ही रहा है, यानी कुल बिक्री का उसमें थर्टी वन परसेंट लगभग लगभग डिजिटल कारोबार से आ रहा है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि मार्केट, मान लीजिए गूगल, बड़ी बड़ी कंपनियां जो ओरेकल है, गूगल है, यूके में, यूएसए में, उनको यहाँ पे यहाँ से भारतीय कंपनियों से काफ़ी कंपटीशन उनको मिल रहा है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि धीरे धीरे करके डिजिटल कारोबार ही आगे बढ़ने वाला है। सालाना आधार पर चौथी तिमाही में टीसीएस की बीएफएसआई कारोबार पे होने वाली आय में ग्यारह फीसदी और लाइफ साइंस कारोबार में होने वाली आय में अठारह फीसदी की बढ़त देखने को मिली है। इसको भी मार्केट पॉजिटिव लेगा। ये हर फील्ड में पॉजिटिव ही जा रहा है। देखिए इनके रिटेल में हो, बैंक में हो, हेल्थ केयर में हो, ये हर चीज़ में ये धीरे धीरे पॉजिटिव हो रहे हैं। बस कम काम यहाँ पे थोड़ा सा इनका खराब क्या हो रहा है कि ये मार्जिन को थोड़ा सेक्रीफाइस कर रहे हैं, यानी मार्जिन कम मार्जिन पे बिजनेस लेके आ रहे हैं, तो मार्जिन थोड़ा सा यहाँ पे कम हो रहा है, इस पे थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा देश की। अब ये देखिए इन्होंने अठारह रुपए का एक डिविडेंड भी ऐलान किया है, जो भी ये भी पॉजिटिव ही है। तो चलिए अब चार्ट पे देख लेते हैं कि चार्ट पे टीसीएस किस तरह लगता है। जो उनके मैनेजिंग डायरेक्टर है राजेश गो, गोपीनाथन, उन्होंने कहा है कि पंद्रह तिमाही के पंद्रह तिमाहियों के हिसाब से देखा जाए तो सबसे मजबूत रेवेन्यू ग्रोथ है, यानी ग्रोथ के हिसाब से पंद्रह पिछली पंद्रह तिमाही में सबसे अच्छी ग्रोथ इस बार उन्होंने रिकॉर्ड की है। और तीन तिमाहियों की तुलना में ऑर्डर बुक अभी ज़्यादा बड़ी है, यानी पिछली तीन तिमाहियों को देखा जाए तो ऑर्डर बुक भी इस बार कुछ ज़्यादा बड़ी है, तो ये थोड़ा सा अच्छा है कंपनी के लिए। तो चलिए अब देख लेते हैं चार्ट पे टीसीएस का चार्ट पे क्या बोलता है टीसीएस का स्टॉक। दोस्तों ये आ गए हम टीसीएस के चार्ट पर। अब देख लीजिए टीसीएस के चार्ट पे पिछले कंटिन्यू तीन दिनों से टीसीएस के चार्ट यानी टीसीएस के Stocks में कंटिन्यू गिरावट आ रही है। तो एक चीज़ ये मान के चलिए कि इक्कीस हंड्रेड इसके लिए बहुत स्ट्रांग रेजिस्टेंस यहाँ पे फेस करेगा Stocks. अगर इक्कीस, देखिए इक्कीस जाने के लिए यहाँ से अभी इसके पास लगभग लगभग नब्बे रुपए की जगह है।
नब्बे रुपये की जगह एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि टीसीएस का स्टॉक छः से सात परसेंट से ज़्यादा कभी नहीं चला, यानी पूरी अपनी हिस्ट्री में जब से स्टॉक लिस्ट हुआ है सेवन परसेंट से ज़्यादा की मूवमेंट कभी नहीं आई है स्टॉक में। ये चीज़ आप नोट डाउन कर लीजिए। तो इसलिए तो बड़े दस परसेंट बारह परसेंट जैसे इन्फोसिस मूवमेंट करता है उस तरह की मूवमेंट टीसीएस में नहीं होती है, ये आपको हमेशा ध्यान में रखना पड़ेगा। अगर स्टॉक चार या पाँच परसेंट गैप अप या गैप डाउन ही ओपन हो गया तो समझ लीजिएगा आपके पास करने के लिए वहाँ पर शायद कुछ नहीं है, उस साइड करने के लिए कुछ नहीं है। अगर गैप अप हो गया पाँच परसेंट तो ऊपर जाने के चांसेस अब बहुत कम बच रहे हैं स्टॉक्स में। उसी तरह से पाँच परसेंट अगर गैप डाउन हो गया तो वहां पे जाने के चांसेस कम है। देखिए होगा नहीं, बता रहा हूं कि इस तरह के मूवमेंट करता है कि सिक्स से सेवन परसेंट से ज़्यादा का इस पर कभी भी मूवमेंट इस पर टीसीएस के स्टॉक्स में नहीं हुआ है। पूरे हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ, टीसीएस जब से लिस्ट हुआ है तब से बात कर रहा हूँ। अब देखिए मंडे को एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अगर मंडे को मान लीजिए टीसीएस हमें सोलह सौ साठ से सोलह सौ अस्सी के बीच में मिल जाएगा, यानी सोलह सौ साठ से सोलह सौ अस्सी के बीच में मिल जाए, मार्केट अगर इसको निगेटिव लेता है और इस जगह हमें मिल जाए तो मेरे ख्याल से यहाँ पे एक छोटा सा रिस्क लेके हमें बाइंग करनी चाहिए। कब? जब हमारी पहली पाँच मिनट की कैंडल अगर पॉजिटिव बनती है और दूसरी पाँच मिनट की कैंडल पहली पाँच मिनट की कैंडल के हाई को ब्रेक करती है, तब हमें स्टॉक्स में एक पॉजिटिव मूवमेंट लेना चाहिए। वही पहली पाँच मिनट की कैंडल का हमें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए वहां पे। अगर मान लीजिए मार्केट इसको पॉजिटिव लेता है, लेकिन पॉजिटिव में मुझे ज़्यादा उम्मीद लग नहीं रही कि पॉजिटिव में स्टॉक्स ऊपर जाएगा, लेकिन हाँ पॉजिटिव में अगर मार्केट इसको पॉजिटिव लेता है और टू जीरो फाइव जीरो के ऊपर ये ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है तो मुझे लगेगा कि फिर आपको उसी दिन आपको ट्वेंटी वन हंड्रेड के टारगेट मिल जाएंगे, यानी पचास रुपए की मूवमेंट ऊपर की तरफ आपकी खुल जाएगी अगर स्टॉक टू जीरो फाइव जीरो के ऊपर ओपन होके वहां पे सस्टेन करने लगता है। या फिर मार्केट अगर नीचे से ओपन होता है, मान लीजिए टीसीएस चौदह पे है, चालीस पे ओपन हो जाए और पचास को क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाए तो वो एक बेस्ट पिक होगी इंट्राडे के लिए आपको ट्रेड करने के लिए। दस से बारह रुपए का स्टॉप लॉस लगाइएगा और उसको टू जीरो फाइव जीरो के ऊपर बाइंग कीजिएगा ट्वेंटी वन के टारगेट के लिए। नीचे के अब नीचे देखिए जो सिंपल मूविंग एवरेज का सपोर्ट है वो भी वन नाइन सेवन सिक्स है, यानी वन नाइन सेवन सिक्स पास में एक अच्छा स्ट्रांग सपोर्ट इसको मिल रहा है। एक सपोर्ट लेवल भी यहाँ पे वन नाइन सिक्स जीरो का है और जो मूविंग एवरेज का सपोर्ट है वो भी वन नाइन सेवन सिक्स के आसपास है, यानी वन नाइन एट्टी एट जीरो से लेकर वन नाइन सिक्स जीरो एक अच्छा स्ट्रांग सपोर्ट यहाँ पे बन के टीसीएस के लिए निकल के आएगा। तो टीसीएस में मुझे ज़्यादा बड़ी, अ, अप एंड डाउन की उम्मीद नहीं है गैप अप या गैप डाउन में। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, टीसीएस के पिछले चार रिजल्ट में देखा जाए तो टीसीएस आज अच्छे रिजल्ट पोस्ट करने के बाद में भी निगेटिव ही ओपन हो रहा है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब देखिए जो पहला इसके पहले वाला जो रिजल्ट आया हुआ था वो आया था दस जनवरी को, तो दस जनवरी को रिजल्ट आया था। तो देखिए दस जनवरी के चलिए चार्ट को देखते हैं। ये है दस जनवरी का रिजल्ट, शायद ये रहा।
दस जनवरी को मार्केट क्लोज होने के बाद इसका रिजल्ट आया और ये ग्यारह जनवरी को इसकी परफॉर्मेंस मिली। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो क्लोजिंग है इस Stocks की यहाँ पे है अठारह सौ अट्ठासी की, यानी वन एट नाइन जीरो की यहाँ पे क्लोजिंग है और Stocks ओपन हुआ है यहाँ पे वन एट सेवन फाइव पे, यानी सिर्फ बारह रुपये नीचे ओपन हुआ और नीचे ओपन होने के बाद में सारे दिन में इसने मूवमेंट किया है ढाई परसेंट माइनस में जाके क्लोज हुआ, यानी सारे दिन में मूवमेंट इसने तीस चालीस रुपए की की। अगले दिन फिर से नीचे आया और बाय बैक की खबर आई तो स्टॉक फिर से ऊपर आके यहाँ पे रिकवर कर लिया। इसके पहले का जो रिजल्ट आया था वो आया था ग्यारह अक्टूबर को। तो चलिए ग्यारह अक्टूबर वाले रिजल्ट को भी हम देखते हैं उस दिन इसने क्या किया था। अब देखिए ग्यारह अक्टूबर में ये रहा, यहाँ पे देखिए ये डेट है दस अक्टूबर की ये है और ये है ग्यारह अक्टूबर का। तो यहाँ पे ये गैप डाउन ओपन हुआ। कितना गैप डाउन ओपन हुआ? जो इसका क्लोजिंग प्राइस है वो टू जीरो फोर थ्री है और इसका ओपनिंग प्राइस जो यहाँ पे है वन, यानी लगभग ये Stocks पचपन रुपए नीचे ओपन हुआ, यानी ढाई परसेंट गैप डाउन यहाँ पे ओपन हुआ और सारे दिन में ऊपर नीचे करके वहीं पे जाके क्लोज कर दिया। जो पहली तिमाही थी जो जस्ट दस जुलाई को जो रिजल्ट आया था, मैंने चार रिजल्ट की बात की तो चार रिजल्ट के बारे में तो दोस्तों देखिए जो जो क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था वो 10 जुलाई को आया था, तो उसका रिजल्ट का इम्पैक्ट यहाँ पे 11 जुलाई के हमें देखने को मिला। तो 10 जुलाई की देखिए यहाँ पे जो 10 जुलाई की क्लोजिंग हुई थी वो 1875 पे हुई थी। 11 जुलाई की जो ओपनिंग हुई है हमें वो हुई है 1900 पे, यानी पच्चीस रुपये Stocks ऊपर ऊपर ओपन हुआ है और ऊपर ओपन होने के साथ साथ धीरे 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 करके यहाँ से स्टॉक ऊपर की तरफ चढ़ा था और लगभग लगभग साढ़े पाँच परसेंट ऊपर जाके इसने क्लोजिंग दी थी टीसीएस ने। तो पिछले तीन जो हमने चार रिजल्ट देखे, एक तो हमें कल ट्रेड करना है यानी मंडे को ट्रेड करना है। पिछले तीन रिजल्ट में से ज़्यादातर गैप डाउन ही ओपन हुआ। अच्छे रिजल्ट आने के बाद ध्यान रखिएगा टीसीएस हमेशा अच्छे रिजल्ट ही पोस्ट करता है, कंटिन्यू टीसीएस अच्छे रिजल्ट पोस्ट कर रहा। लेकिन अब ये देखना है कि कल स्ट्रीट इसको कैसे लेता है इस रिजल्ट को। तो हमें ट्रेड करने के लिए स्टॉक जैसे कि मैंने बता दिया, अगर ये गैप डाउन आपको मिल जाए उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ अस्सी के बीच में और पहली पाँच मिनट की कैंडल कलर ग्रीन बन जाए, यानी गैप डाउन ओपन होने के बाद में उसका कलर ग्रीन बनता है, तो शायद पहले पाँच मिनट की हाई के ऊपर निकलेगा तो हम बाइंग कर सकते हैं इसको। अगर ये ऊपर की तरफ, हमें ऊपर की तरफ जाने के लिए देखिए ज़्यादा गैप अप ओपन हो गया तो फिर हमारे लिए कुछ ज़्यादा बचेगा नहीं। तो ध्यान रखना अगर ये चालीस के नीचे ही ओपन हो और चालीस के नीचे ओपन होकर हमारा पचास को क्रॉस करे तब हमारे लिए एक मूवमेंट ऊपर की तरफ खुल जाएगी, जो शायद मुझे लगता है कि फिर चालीस से पचास पॉइंट की मूवमेंट यानी इस रजिस्टेंस को शायद फिर से ये टेस्ट करने के लिए जा सकता है कल। तो ध्यान रखिएगा पचास के ऊपर हमें एक क्लियर कट का एक प्रॉफिट वाला सौदा मिलेगा। टू जीरो फाइव जीरो के ऊपर क्लियर कट एक प्रॉफिट का सौदा हमें नजर आ रहा है। नीचे की तरफ साठ से अस्सी, देखिए हम शॉर्ट करने के लिए सलाह नहीं दे रहे हैं इसको कि आप कहीं भी ओपन हो वहां पे शॉर्ट करना है। मैं शॉर्ट करने की सलाह बिल्कुल यहाँ पे टीसीएस के रिजल्ट पे नहीं दूंगा। अगर रिजल्ट दोस्तों अगर ये एनालिसिस आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।